Hello friends, I am Apriti, welcome back to our channel plantss space. कभी कभी हमसे अनजाने में ऐसी गलती हो जाती है जिसको ठीक करना पॉसिबल नहीं होता है। ऐसे ही कुछ यहाँ हुआ है। हमारी एक सब्सक्राइबर ने हमसे एक वीडियो शेयर किया। उन्होंने एक chrysalis को, यानी जो तितली का प्यूपा होता है, उसको सेव किया, लेकिन वो प्यूपा किसी चीज़ पर चिपका हुआ नहीं था, वो अलग से ऐसे ही गिरा हुआ था, जैसे कि आप फोटो में देख सकते हैं। तो उन्होंने सेव किया तो उसमें से जो बटरफ्लाई निकली वो उसमें से निकलने के बाद नीचे गिर गई और नीचे गिरने पर वो उल्टी हो गई और उल्टे होने की वजह से वो एकदम से टाइम पे खड़ी नहीं हो पाई, जिसकी वजह से उसके जो पंख थे वो खुल नहीं पाए। हमने अपनी बटरफ्लाई वीडियोज़ में आपसे कहा है कि जो तितली का एमर्ज टाइम होता है, यानी कि जिस समय वो प्यूपा से chrysalis से बाहर निकल कर आती है, अगर उस समय उसको डिस्टर्ब कर दिया जाए तो वो बेकार हो सकती है, उसके पंख बेकार हो सकते हैं और उसकी लाइफ पूरी बेकार हो सकती है। लेकिन जो हमारी सब्सक्राइबर थी उन्होंने किसी गलत इंटेंशन से उसको सेव नहीं किया था, ये तो उनको पता ही नहीं था कि ऐसा भी हो सकता है। अब देखिए, एक ही नीचे से चिपका हुआ होता है और एक ऊपर ये तार जैसा अगर आपको दिखाई दे रहा हो, ट्रांसपेरेंट तार से ही अपने आप को रोक कर रखता है। तो यही सपोर्ट होता है जिससे ये अपनी बॉडी को सीधा रखता है, अपने chrysalis को सीधा रखता है। और जब इसमें से तितली निकल कर आती है तो वो आराम से इसमें से निकल आती है और ऐसी जगह पर जाकर जहां उसके पंख पूरी तरह खुल सके वो बैठ जाती है, इसीलिए उसको डिस्टर्ब नहीं करना होता। तो हमने सोचा इसके बारे में एक वीडियो शेयर कर देते हैं। हमारे पास ये एक chrysalis है जो कि नीचे गिरा हुआ है और एक ये देखिए यहाँ से ये पीछे की तरफ से चिपका है और बीच में से ये धागे की हेल्प से चिपका है। और ये जो ब्राउन है ये इसकी स्किन थी। जब caterpillar से प्यूपा में ट्रांसफॉर्मेशन हुआ तब वो स्किन हट जाती है और इस तरह से ब्लैक ब्लैक आपको दिखाई देती है। तो अभी हमें इसको ठीक करना है। इसके लिए हमने एक स्पॉन्ज ले लिया है, ये आप कुछ भी ले सकते हैं, कोई छोटी सी डिब्बी आप ले सकते हैं, उसमें होल कर दीजिए और एक स्टिक को सपोर्ट दे दीजिए इस तरह से। ये झाड़ू की एक सीख है, आप कोई भी एक स्टिक ले सकते हैं, आप अपने अकॉर्डिंग एक कोई बेस तैयार कर लीजिए। अब इसको हमें ग्लू की हेल्प से हल्का सा यहाँ पर पेस्ट करना है, चिपकाना है इसको, लेकिन ये नहीं है कि इसको पूरा ही चिपका देना है, फिर तितली बाहर नहीं निकल पाएगी और मर सकती है, वो चिपक गया अगर इसका जो स्किन है वो तो। इसीलिए इसका जो बैक पॉइंट है बहुत हल्का सा उसको आपको इस टहनी पर चिपका देना है। तो ये ऐसे ही करना है जैसे नेचुरली होता है। अभी आपको दिखाया कि कैसे ये अपने आप को एक जगह पर चिपका लेता है। उसके लिए आपको बहुत एक छोटा सा पॉइंट लेना है ग्लू का, यानी कि इतना ज़्यादा ग्लू से नहीं चिपकाना है, बहुत हल्का बिंदी जैसा आपको इसको यहाँ से चिपकाना है। तो हमने पहले स्पॉन्ज में इसको लगाया तो ये सही से सेट नहीं हो रहा था, गिर रहा था, क्योंकि इसको सूखने में भी टाइम लगता है। तो थोड़ी देर के लिए हमने इसको एक जगह पर सपोर्ट देकर इसको कुछ घंटों के लिए रख दिया। लेकिन एक बात का ध्यान रखिए, एक तो आपके घर में बच्चे ना हों वो इसको बेकार कर सकते हैं, या कोई ऐसी जगह नहीं रखना है कि कोई बैठ जाए इस पर, एक साइड में अलग जगह बहुत सेफली आपको रखना है।
तो जिस नेट में हम बटरफ्लाई सेव करते हैं उसी में ही रख दिया था इसको, नहीं तो इसको छिपकली भी खा सकती है, इसीलिए खुले में नहीं रखना है इसको। और अब इसको थ्रेड की हेल्प से भी थोड़ा सहारा दे देते हैं, क्योंकि ये जो है नीचे जो हमने इसको चिपकाया है वो नीचे की तरफ ही गिरता रहेगा, क्योंकि सारा वज़न नीचे की तरफ ही गिरेगा। तो जैसे ये अपने आप को हल्का सा एक थ्रेड की हेल्प से ऊपर की तरफ से बांध कर रखता है, बिल्कुल ऐसे ही हमने कर दिया। अब एक बात का और ध्यान रखना है, जो प्यूपा है यानी ये जो chrysalis है उस फॉर्म में आपको इसको नहीं डिस्टर्ब करना जब तितली निकलने वाली हो। अभी इसमें से तितली निकलने में वक्त है, लगभग एक या दो दिन लग सकते हैं, तो अभी हमने इसको ऐसा किया है। तो ये बिल्कुल रियल के जैसा ही लगने लगा, जैसे ये अपना प्यूपा खुद से बनाता है बिल्कुल वैसा ही। अब आप सोचेंगे कि ये नीचे गिरा कैसे। कभी-कभी जो Caterpillar होते हैं वो ऊपर जाकर या साइड में नहीं चिपकते हैं बॉक्स के, वो कभी-कभी पत्तियों में ही अपना chrysalis बना लेते हैं और कभी-कभी ऐसा होता है अपने आप ही ये गिर जाते हैं। तो और अगर इनको ऐसे ही रखा जाए तो वही हो सकता है जैसे कि अभी आपने वीडियो के स्टार्टिंग में देखा। एक और बात, Caterpillar को कभी भी छोटी जगह में हमको सेव नहीं करना है, वो आगे जाकर फिर परेशानी क्रिएट करेगा, इसीलिए उसको शुरू से बड़े बॉक्स में रखें और नेट का यूज़ कर सकते हैं, जिससे इसको हवा मिलनी भी ज़रूरी है। अब देखिए ये हमने इस तरह से रख दिया है, इसमें से तितली निकलेगी और ठीक रहेगी। तो अभी बहुत सारी तितली हम रिलीज़ कर चुके हैं और कुछ अभी बन रही हैं। फिर भी अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप फ़ोटो शेयर कर सकते हैं हमारे Instagram page पर। हम जल्दी से जल्दी आंसर करने की पूरी कोशिश करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा तितलियाँ बचाइए, ये पॉलिनेटर्स हैं हमारे नेचर के लिए, ये बहुत ज़रूरी हैं। एक और ज़रूरी बात, जो हमारी ये सब्सक्राइबर हैं, इन्होंने जिनसे तितली बनाना सीखा, अच्छा बड़ा चैनल है लेकिन उसमें केवल उन्होंने तितली बनाना दिखाया हुआ है, ना तो उसके बारे में कोई जानकारी दी है, क्या पॉजिटिव पॉइंट है क्या नेगेटिव पॉइंट है, ये कुछ नहीं बताया। तो जब भी आप कोई काम करें उसकी पूरी जानकारी पहले लें, या कोई वीडियो भी अगर आप अपलोड कर रहे हैं तो उसका नेगेटिव और पॉजिटिव पॉइंट ज़रूर शेयर करें। ये तितली उड़ तो पाई नहीं, लेकिन इसके साथ आगे क्या हुआ ये जानकारी हम आगे की वीडियो में शेयर करेंगे। अभी वीडियो ज़्यादा बड़ी हो जाएगी, तो वीडियो कैसी लगी बताइएगा। Thank you.